, पहले यह रियाना के औकी जनल सक्टिय उते थे अभी वाइस प्रेजनट हर्याना के, है और ज्वाइन शेक्तिय औकी इंडिया के , तो दुन्हों चीजों को यह रिप्रेजन्ट करने हैं अपने हरा एंदे तप से सुरंजर बेनिवारा है मेरे साथ मेरे सीनिर वाइस प्रिजेंट है तरुन गोईल है यह मारे चीफ एडवाइजर है उक्की सार के और रामेर है जो मारी फिलारियों की विविस्ता है रहने की वह पूरा देख रेख रहें रामेर जी कर रहे हैं और मैं प्रोफेसर मंदीब ब देरेक्टर चार्ज है अनिल डबास जी है वो सिनिर कोच है और मेरे साथ जनल सेक्टरी अजाद सी मुलिक सिनिर कोच है वो इसलिए प्रेस में नहीं आ पाए क्योंकि हमारा इसार का मैच चला है तो बिएंगे वो टीम मैनेजर तो ग्राउड में है इस परकार से अलग सेयोग किया है और आगे भी चैर्जिंग डा प्रोगाम है उसमें भी आप ये सेयोग करते रहेंगे चोजा तारिक को मा आपको बताऊंगा कि दो बजे जुनिर का फाइनल मैच है और पारितोस्री वितन भी है जुनिर का उसमें हमारे हलियाना के डिप्टी स्पीकर रनवी इसले अपने इसार सही डॉक्टर कमर गुपता जी उसमें चीफ गेस्ट रहेंगे और गेस्ट ओफ ओनर जो हमारे चीफ एडवाइजर है इन्होंने वारी काफी मदद करी है तो यह उसमें गेस्ट ओफ ओनर तरुन गोल जी रहेंगे और डॉक्टर सुरंदर शिवास जो जो बट्टू में जिनका अपना कलिनिक है वो भी उस दिरान हमारे गैस्ट ओफ ओनर तन्दा तारिक को रहेंगे तो मैं अब सुनिल जी से परातना करूंगा कि यह जो अपनी 16 जूनियर और 34 वी सीनियर जो होकी वोमिन चेंपिन स्टेट की हो रही है उसके बारे मताब कल भी बता था आप भी है आगी बात करते रहेंगे आज के जो मैच हैं वो सिनियर वरक के दो मैच हुए हैं आपके जानके प्तादू हिसार और महंदरगड का सुबह मैच था इसार ने महंदरगड को 12 जीरों से हरा करके बहुत बड़ी जीत दर जासिल की आज और दूसरा का जिसमें चार जीरों से करनाल ने जीन को हराना काम किया है और अभी ये जूनियर का मैच चला हुए अपने इसार और गुरुगावा का अभी तक हाफ अवर हो चुका है दो आप 15 15 मिनिट के साथ जीरों से इसार अभी आगे है आगे जल जो भी आएगा आप उसमें देख करना करूंगा कि वह आपको उसकी विस्तरत जानकारी दे सुनिल जी परिद्व मुने जितने मारे पत्रकार बंदू है उनका मारे जन्यवाद करना चाहूंगा कि इतने शोर्ट नोटिस कर ओ यहां पर उपस्तित हुए है और क्योंकि बगैर पत्रकार के कोई भी आयोजन अब हमारा ग्वालियर में यूथ गेम्स है वह एक से लेकर ग्यारा फरवरी ता और जो उसमें होकी है वह च्यार फरवरी से लेकर दस ता तो उसके लिए अभी हमारे कौलिफायर रांड वा था भनवेश्वर में उरिश्या के दार रहां पर होकी इंडिया ने बहुत अच अब लड़कियां अब वहां पर चैंपिन रही और लड़कों ने ब्राउन मेडल जीता हो उनके भी आपे यहांपे अभी जो फानल राउंड है वो ग्वालियर में पूनी जा रहा और चाहता आरीकों हमारा रियाने का पहला में चौगा और दस तारीकों फानल है उसके लि तर्वार में दिया है इसी ग्रोंट और वो जो तुना में जो कैम्प होगा वो 16 तारीक से स्टार्ट होगा और तीस तारीक तक चलेगा जनुरी मेहने में और उसके बाद दो तारीक को टीम जाएगी सुबह श्याम तक पहुंच जाएगी और चाह तरेको वह मैच खेलेगी औ और उसके जो कोच होंगे वो मारे अजाद सिंग्मली की मारे आगे जो सीनियर मोर्स कोच है वो उनके टीम के कोच होगा और एज इटीज हमारा लड़कोंगा जो है और राहिंदर स्पोर्ट स्कूल में कैप दिया गया है वो भी 16 तारीक से स्टार्ट है और तीस तक चलेग पहला मैच होगा उसमें राहिंदर सिंग्स याग है वो उसके कोच होंगे वहां पर यह जो खेलों इंडिया यूथ गेम्स हैं यह अंडर 18 और जो बच्चे भाग लेंगे उनकी पर्फोर्मेंस को देखते हुए होटकी इंडिया के वां सेलेक्टर्स भी होंगे होकी इंड पर्फोर्मेंस करेगा उसका इंडिया केम में सेलेक्शन होने के बड़े अच्छे चांस है और आज तक तो वैसे ही हो किया बहुत बुखार चर्चटा हुआ है कल ही हमारे वर्ल्ड कप का ओपनिंग होई है उडिशा के अंदर और 29 उसकी क्लोजिंग होगी और हमारा सभी भाटवाश होगा है के सोच रहेगी के जो वर्ल्ड कप अभी है वो इंडिया में ही रहे है हमने पिछे पंदा दिसंबर को एक हो की जो कप था उसको अमने रन किया था हरियाना कहलता है कि चंदगड से लेकर सोनीपत तक उसमें जितने भी मारे पीच में स्थेटी आए उस जितने आए उनमें हमने सब को कि डेमोस्टरेशन किया उसको महाँ पर रखवाया और उसके बाद दिल्ली को स्पूर्द करते है कि मेरा आप लोगों से यह है कि जो हमारे आपे खेलों इंडिया का कैम्प लगे उसमें आप लोगों का बलसायोग मैं चाहूंगा कि उसको सब्सक्राइक हाई लाइट दिखाएं का कि हमारे जो बच्चे आज चैंपिन हो के आए थे दोबारा उसी वही अच्यूमेंट हमारे गौली ने दुबारा लिए कि इसमें आठारा है मारी जो टीम है अठारा की अठारा सेलेक्शन डिपार्मेंट स्पोर्स कर चुका है तो कि इंडिया वाले वहां पर बीजी हैं तो वह में उन्हों यह बता जा कि चार को पहला मैच है मारा तो सुकता है कल यह पर्सो कउली ओपनिंग उपनिंगों टो बीजी ओने कान इकली आपर्सो वह जो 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 इफिक्श राएगी माक को क्योंकि 12 से कटी सी यही अपना क्या तो वाइज का सोनीपत रहेगा तो मिलिक साब हमारे को वह वर्ट्षा पे डाल देंगे तो यह जो पर फेमेंस होगी बच्छोगी बाइचांस किसी कम हुई या हुई तो मारे जो दूसरे बच्चे हैं कि स्टेंडबाई में आम उनको बुला लेगा है कि उसकी बचला के तूब है इसा है गोर्मेंट पर अच्छा स्टैप लेरी है उसमें हमारे को जो भी बच्चे हमारे स्टेट लिल पर या नेसी लिवल पर कोई पोजिशन आती है या पार्टिस्पेट करता है उनको कैसा फिर पर यह हमारा इंडिया में शेपसे प्यस्काअइब उता है कैस वाद सब्चाइब लोगंने बच्पेशन होती है जिस करेंशन के वियां पर यहां पर जो यह सी गूरूप में अब दूसरे नोक्रियों में वह डाएकट स्पोर्समैन उनकी भठी होती है यह आपके जानकाने के लिए बता दूँ मैं कि जो हमारे होकी के कोची जो अपने गज़ को देंगे उसमें अजाटी मिलिक सीनियर कोच हैं और रूची का मिलिक जो अपने स्टेडियु में की कोच यहां है वह उनके से चोगी रहेंगे और युमनानगर से हरजिंदर को अक्की कोच आपके नमयकि कोच है वह तीनों अजाटी के लिए दो तो वो उसकी वो देंगे फर्शिक्सर गॉयज में जो राइस्कुल की मिलक साभ ने बताए था वो उसमें राज इंदर सी आग अर्यण आपकी की तरफ से वो सीणियर उसमें रहेंगे कोच ए और राहूल पवार सोनीपत से अकी परसिक्सर कोच हैं वो उसके से होगे रेंगे और विरिंदर सिंग जो कुर्षितर से आखी कोच है वो उस वाइज में उनके से होगी रहेंगे इस परकार से तीन कोच वहाँ और तीन कोच यहाँ 16 तारिक से 31 तारिक तक दोनों टीमों को खेलों इंडिया के लिए प्रसिक्षित करेंगे मैं इसार के लिए बात करता हूँ इस तोर से हमारा सुभागय है कि होकी इंडिया के जोएंट सेक्टरी होकी रहना के वाइस परियासों से यह आयो जर्मने फिर एक बार यहां 15-16 दिन के लिए यहां पर अपने इसार के अंदर रही है क्योंकि यह इसले के रहा हूँ कि दो-तिन साल के अंदर जो हना वो जो करोना की वज़े से हमारा सारा काम वो बच्चों का खेलने का डिस्टप हो गया था यह जो जो हना वो दुबारा से शुरू हुआ है आपके से योग से और आपके आपके उसे जो लोगों के बीच में आज मेरे पास बहुत फोन आए बहुत लोगे ने कहा कि यह मैस फिर शुरू कर दी है क्योंकि हम तो क्याते हैं कि यह जंगल में नाच्चम और किस ने होता है लाइन तो साथ कम लग बढ़ते हैं फोटो जो देखते हैं कि वही यह क्या क्यों बच्चे जो खेल ले थे बड़े अच्छे फोटो दिये हैं तो उनका यह जी गेम दुवारा हो गया है तो मुझे लगता है कि आज से लोगों का भी आना जाना रहेगा उसके लिए लाइट को 400 रुपे होगी और साथ में जावे बच्चे रुकेंगे उसको 300 रुपे डेली रुकने का होगा और आने जाने का ट्रांस्पोटेशन होगा 300 रुपे उसके उंगे यह लगा लोगे 1,000 रुपे पर खिलाडी डेपार्टमेंट स्पोर्स उनको पे करें देली दि तो मैडम कह रही थी कि जो बेंजे फूच रही थी कि सरकार क्या दे रही है तो यह कैम्प के अंदर भी एक लागशनमा जार पी जो बच्चे ठार लड़कियां हमारे इसहार में यहां पर सीसिंग लेंगी उनके रहने खाने आने जाने सब वश्ता अर्याना गोर्मेंट की कि तरफ से रहेगी और मैं उकी सार के इलावा निगरानी स्मिती मेरे पास लोग स्वागी जो देखना होता है सरकार की तरफ से कि पैसा आया और वो पैसा वास्तों में ठीक खर्च वाग निया एक पाई-पाई की में 16 दिन तक और रखेंगे तो कि वो तुरू डिये सो पै कि जित जाएंगे होंगी उतने ही खिलाडियों आगे आगे निकल कर आए पिछे बहुत सारे फत्राव बंदू जिनको मैं भाई फेज जानता हूं उस टेम भी थे वो उन्हें परियास से अपना इंसार ओकी के परियास से यहां वे तीन चार नेसल पगुना इस कराई जिसम इतनी आप भीड़ती के खड़ा होने को जंगे नहीं थी लोग अमनी गाडियों पर खड़े हुए हैं यहां तो उसका रजल्ट क्या हुआ यहां से एन अधिती का लड़कियां को है आध इंडिया टीम में हुझता है टीम में इंडिया टीम में वो स्रब यहां के हमारा काम इसमें पुरू करने में ज्यादा उन्हीं होती स्रव हमें चांज मिलना चाहिए पुरू तो हमारे बच्चे कर देंगे जाए तो हमने यहां पर ने उनको एक प्लेट फॉर्म दिया यहां पे हो की लिए के सेलेक्टर साए उनके पदा दीकारी आए उनके कार्ण आज हमारी चार-पांत लड़किया इंड्या टीम में यह वहां पे जो में आपने मंदीब जी हैं हमारे उसार के इनों और नहीं कि आव लोगों मैंत उस रूप में हमारे आगे कि कि वहारे दोर सत्य वाइब के विच में आई हैं राज कुमार चेले ठेकेदार यह मारे वाइश पेंट नोकी सार के है और विकंदर मली काव जानते हैं जाद दिनसला परदान भी होते थे और यह भी हमारे लोके सार के वाइच प्रेडेंट है यह भी आपके बीच में आए हुआ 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 है